आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम और बहुत ही कॉमन क्वेश्चन जो ख़वातीन की जानिब से अक्सर पूछा जाता है, स्पेशली जो नए शादीशुदा कपल्स होते हैं जो प्रेग्नेंट होने के लिए कोशिश कर रहे होते हैं, ये प्रॉब्लम वो बहुत ज़्यादा फेस कर रहे होते हैं। तो अक्सर ख़वातीन ये कहती हैं कि हमने अपना urine pregnancy test किया urine pregnancy strip के ज़रिए, तो pregnancy strip के अंदर हमारा टेस्ट पॉजिटिव आया, दो लाइंस शो हुई, एक डार्क एक लाइट, तो टेस्ट हमारा पॉजिटिव था। लेकिन जैसे ही हम फिर डॉक्टर के पास चेकअप करवाने के लिए जाती हैं, डॉक्टर अल्ट्रासाउंड करते हैं, तो डॉक्टर ये कहते हैं कि आपके अल्ट्रासाउंड के अंदर बेबी शो नहीं हो रहा, आपको pregnancy नहीं है, या फिर कुछ दिन गुजरते हैं तो हमें पीरियड्स आ जाते हैं। इसकी क्या वजह है कि हमारा टेस्ट तो पॉजिटिव था, फिर हमें पीरियड्स क्यों आ गए, और डॉक्टर ने हमें अल्ट्रासाउंड में ये क्यों बताया कि बेबी शो नहीं हो रहा, अभी आप वेट करें। तो इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। प्रेग्नेंट होने के लिए जब आप कोशिश कर रही होती हैं तो ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट होती है आपके लिए कि अगर आपका pregnancy test पहले पॉजिटिव आया है और बाद में कुछ दिन के बाद आपने अपना pregnancy test किया तो नेगेटिव आ गया, या आपने अपना अल्ट्रासाउंड करवाया उसमें बेबी शो नहीं हो रहा, तो आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। लेकिन इसकी कुछ वजूहात होती हैं, उन पे आपको गौर करना चाहिए। कुछ गलतियाँ ऐसी हैं, कुछ चीज़ें जो आप करती हैं और कुछ चीज़ें कुदरत की तरफ से होती हैं। तो इन सारी वजूहात पे हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो को स्किप किए बगैर देखिएगा ताकि pregnancy test से मुतल्लिक आपकी उलझन दूर हो सके। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पे सबसे पहली एहतियात तो आपने ये करनी है कि pregnancy test करने में बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं करनी। अक्सर ख़वातीन का अभी पीरियड की डेट भी मिस नहीं हुई होती है, उन्हें थोड़ी बहुत सिम्टम्स या अलामात हमल की किसी और वजह से भी हो सकती हैं। अगर आती हैं तो वो फ़ौरन से अपना pregnancy test करने लग जाती हैं ये देखने के लिए कि वो प्रेग्नेंट हुई हैं या नहीं। तो pregnancy test करने में बहुत ज़्यादा जल्दी ना करें, कम अज़ कम आठ दिन आप वेट करें अपने पीरियड की डेट मिस होने के बाद, और उसके बाद अपना pregnancy test करें। फिर अगर आपका pregnancy test लकीली पॉजिटिव आ जाता है, फिर भी आप डॉक्टर के पास जाने में बहुत ज़्यादा जल्दी ना करें, अपना अल्ट्रासाउंड करवाने में बहुत ज़्यादा जल्दी ना करें, क्योंकि pregnancy test आपने किया, पॉजिटिव आ गया, फ़ौरन से आप अगर जाकर अल्ट्रासाउंड करवाती हैं तो इस अभी तक बेबी इतना ज़्यादा ग्रो नहीं हुआ होता कि आपको अल्ट्रासाउंड में नज़र आ जाएगा। तो इसलिए डॉक्टर आपको जब कह देते हैं कि आपका अल्ट्रासाउंड के अंदर बेबी शो नहीं हो रहा, तो आप डिसअपॉइंट हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तो इसलिए बेहतर है कि जब टेस्ट आपका पॉजिटिव भी आ जाता है तो उसके बाद भी आपको कुछ देर वेट करना चाहिए ताकि अर्ली pregnancy के अंदर जो कन्फ्यूजन होती है अल्ट्रासाउंड में वो आपको ना हो सके। अब बात करते हैं कि कौन सी ऐसी वजूहात हो सकती हैं जिनमें आपका pregnancy test positive हो सकता है लेकिन आपको pregnancy नहीं भी हो सकती।
उसके बावजूद टेस्ट पॉजिटिव होगा, या आपको pregnancy होगी लेकिन कुछ वजूहात की वजह से आपकी pregnancy अभी अल्ट्रासाउंड में शो नहीं होगी। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो आप गलती करती हैं अगर अपना pregnancy test करने में। नॉर्मली जब आप अपना pregnancy test करती हैं तो जब दो लाइंस बन जाती हैं, एक डार्क और एक लाइट pregnancy strip के ऊपर, तो यह पॉजिटिव होता है। लेकिन फिर कुछ दिन के बाद जब आप अपना टेस्ट करती हैं तो सिर्फ एक लाइन नज़र आती है, यानी कि आपको टेस्ट नेगेटिव लगता है, आप बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। तो इसको हम फॉल्स pregnancy test कहते हैं। इसमें आप जो गलतियां करते हैं pregnancy test को करने में, उनको मैं रिपीट कर देता हूं ताकि आप सही तरह से अपना pregnancy test कर सकें। सबसे पहली जो चीज़ है, आपने जो pregnancy strip है वो किसी अच्छे ब्रांड की इस्तेमाल करनी है अपना pregnancy का टेस्ट करने के लिए, अपने यूरिन को टेस्ट करने के लिए। और दूसरी जो चीज़ है, आपने जो यूरिन का सैंपल लेना है वो सुबह के अर्ली मॉर्निंग जब आप उठती हैं तो उस वक्त आप जो यूरिन करती हैं उसका सैंपल लें, उसमें टेस्ट करें, क्योंकि उस वक्त आपका यूरिन कंसनट्रेटेड होता है, उसके अंदर HCG की मिकदार काफ़ी ज़्यादा होती है और आसानी से डिटेक्ट हो जाती है। अगर आप दिन में जिस वक्त आप पानी पी रही होती हैं तो आपका यूरिन पतला होता है, तो उसमें आपकी pregnancy मिस भी हो सकती है और आपको रिजल्ट कंफ्यूज कर सकता है। अब आपने अपना pregnancy test कर लिया तो pregnancy strip को भी जब आप रखें एक या दो मिनट के लिए किसी जगह पर, तो मेक श्योर कि वो जगह बिल्कुल साफ़ सुथरी हो और गीली ना हो, खुश्क जगह पर रखें। और फिर एक जो और इम्पोर्टेंट गलती आप करती हैं कि pregnancy strip पे आपने टेस्ट कर लिया, उसके बाद आपने उसको रीड कब करना है। अगर आप pregnancy strip रख के भूल जाती हैं आधा घंटे से भी एक घंटा दो घंटा ज़्यादा, तो उसके बाद आप दोबारा से उसको देखती हैं तो वो टेस्ट अगर नेगेटिव भी है तब भी आपको पॉजिटिव लगेगा, क्योंकि एक दो घंटे के बाद जो यूरिन उस स्ट्रिप के अंदर होता है वो इवेपोरेट होना शुरू हो जाता है और एक लाइन बन जाती है जिसे हम इवेपोरेशन लाइन कहते हैं। तो एक्चुअली वो positive pregnancy नहीं होती, वो negative pregnancy होती है, लेकिन इवेपोरेशन लाइन की वजह से आपको पॉजिटिव लग रही होती है। तो इसलिए इस इवेपोरेशन लाइन के धोखे से बचने के लिए आपको अपना pregnancy test आपने किया तो स्ट्रिप को तीन से चार मिनट के अंदर ही देख लेना चाहिए। उस वक्त जो रिज़ल्ट आपको नज़र आएगा उसी को आप सही मानें। अब नेक्स्ट जो रीज़न हो सकती है कि आपको pregnancy test भी पॉजिटिव आ रहा है लेकिन pregnancy नहीं है, इसकी वजह ये हो सकती है कि अगर आप कुछ इनफर्टिलिटी की मेडिसिन ले रही हैं, आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं, डॉक्टर के पास जाती हैं, डॉक्टर आपको कुछ इनफर्टिलिटी की मेडिसिन्स देते हैं, जैसा कि एग रिलीज़ होने की मेडिसिन्स डॉक्टर यूज़ करवाते हैं, तो इन दवाइयों के अंदर ऑलरेडी HCG हार्मोन होता है और यही HCG हार्मोन pregnancy strip पे अगर ज़ाहिर हो तो पॉजिटिव हो जाता है। तो इसलिए अगर आप इनफर्टिलिटी की मेडिसिन खा रही हैं और इस समय आपका पीरियड मिस हो जाता है और आप टेस्ट करती हैं पॉजिटिव आ जाता है लेकिन pregnancy आपको नहीं है, तो ये इन अद्वियात की वजह से आपका pregnancy test positive हो सकता है और pregnancy नहीं होगी। और नेक्स्ट जो रीज़न है वो हो सकती है बायोकेमिकल pregnancy. बायोकेमिकल pregnancy क्या होती है? इसमें एक्चुअली आपका जो एग है वो आपके हस्बैंड के स्पर्म के साथ मिल तो जाता है, फर्टिलाइजेशन तो हो जाती है, लेकिन फिर जिस वक्त आपका एम्ब्रियो आपके फैलोपियन ट्यूब से ट्रैवल करता हुआ यूट्रस के अंदर आता है और बच्चेदानी की दीवार के साथ जुड़ने की कोशिश करता है, जिसे हम इम्प्लांटेशन कहते हैं, तो वहाँ पर आपकी इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल नहीं हो सकती। तो हार्मोन तो बन जाता है HCG का और डिटेक्ट भी हो जाता है, pregnancy test positive होता है, लेकिन आपको पीरियड्स आ जाते हैं, लेकिन ये एक्चुअली आपका अर्ली मिसकैरेज होता है, टेस्ट तो पॉजिटिव आ रहा होता है। तो इसमें कुछ एक्चुअली ऐसी प्रेगनेंसीज होती हैं जो कि नेचर की तरफ से क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ की वजह से आगे ग्रो नहीं कर पाती हैं और आपकी बॉडी से एक्सपेल कर दी जाती हैं। अब नेक्स्ट जो रीज़न हो सकती है कि आपने अपना यूरिन का pregnancy test किया, पॉजिटिव आ गया, फिर आपने उसे कंफर्म करने के लिए अपना ब्लड HCG का टेस्ट किया, ब्लड के अंदर भी आपके HCG के हार्मोन बढ़ रहे हैं, लेकिन अल्ट्रासाउंड करवाने जाते हैं, अल्ट्रासाउंड में बेबी शो नहीं हो रहा, तो इसकी एक रीज़न हो सकती है कि एक्टोपिक pregnancy, यानी आपका जो हमल है वो बच्चेदानी के अंदर नहीं ठहरा, उससे हटके कहीं ट्यूब्स में इधर उधर ठहर गया है, तो हार्मोन्स तो होते हैं लेकिन pregnancy पॉजिटिव भी होती है, लेकिन pregnancy आगे ग्रो नहीं कर पाती। ऐसी सूरत में या तो आपको मिसकैरेज हो जाता है या फिर आपको अबॉर्शन करवाना पड़ता है, क्योंकि ट्यूब्स के अंदर इतनी स्पेस नहीं होती कि आपकी pregnancy आगे ग्रो कर सके। इसके अलावा pregnancy test positive होने की जो रीज़न्स हो सकती हैं वो कुछ मेडिकल कंडीशंस ऐसी हो सकती हैं, जैसे कि अगर आपको हार्मोनल इम्बैलेंस है या फाइब्रॉइड है आपके यूट्रस के अंदर या आपकी ओवरीज के अंदर सिस्ट हैं, तो इन कंडीशंस के अंदर भी आपको pregnancy नहीं होगी, लेकिन pregnancy test positive show हो सकता है। तो डियर एक्सपेक्टेड मदर्स, आज की इस वीडियो का टेक होम मैसेज यही है कि एक तो आप अपना pregnancy test करने में बहुत ज़्यादा जल्दी ना करें, अपने पीरियड डेट के मिस होने के कम से कम आठ दिन बाद pregnancy test करें, और जब आपका pregnancy test positive अगर आ जाता है फिर भी आप डॉक्टर के पास जाने में भी बहुत ज़्यादा जल्दी ना करें, कम से कम दो हफ्ते मज़ीद वेट करें, फिर जाके अपने डॉक्टर को चेक करवाएं और अल्ट्रासाउंड करवाएं। और अगर आपका डॉक्टर आपका अल्ट्रासाउंड रिपीट करवाने का कहते हैं तब भी आप दो हफ्ते वेट करें और परेशान ना हो और अपना अल्ट्रासाउंड दोबारा रिपीट करवाएं, तो आपका बेबी ग्रो करके आपको शो हो जाता है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि Doctor Helping Health की नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।